आप सभी को मेरी नमस्कार। ज्योतिष की नज़र में सप्तम भाव यानी कि शादी का मुख्य भाव है, तो उसके द्वारा शादी को हम किस प्रकार देखते हैं, आइए इसके संबंध में हम समझते हैं। जैसा कि कुंडली में सप्तम भाव जो होता है, मुख्य भाव होता है शादी का। सप्तम भाव का जो उपनक्षत्र स्वामी ग्रह होता है वो शादी के प्रॉमिस को बताता है। तो सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी भावचलित कुंडली के अनुसार सातवें भाव, दूसरे भाव परिवार का, ग्यारहवें भाव इच्छा का कारेश हो तो शादी अवश्य होगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, शादी के लिए जो नियम है, सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी दो सात ग्यारह भावों का कारेश होना चाहिए। अब यदि कुंडली में सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी दो सात ग्यारह भावों का कारेश हो तो शादी अवश्य होगी, और वो भी दो सात ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। तो वो कारेश ग्रह जो A level, B level, C level, D level में हो सकते हैं, या फिर वो दूसरे, सातवें और ग्यारहवें भाव के साथ कोई ग्रह युति में हो या कोई ग्रह भाव दृष्टि में हो या ग्रह दृष्टि में हो। तो जैसा कि भावों के कारेश ग्रह A level, B level, C level और डी लेवल, इसके अलावा ई लेवल में हम युति, दृष्टि युति, भाव युति आदि को लेते हैं। तो सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी दूसरे, सातवें और ग्यारहवें भाव का कारेश हो तो शादी अवश्य होती है, वो भी दो सात ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। इसी प्रकार प्रेम विवाह को देखें तो प्रेम विवाह का जो नियम है, सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी दो पाँच सात ग्यारह भावों का कारेश हो, यहाँ पर पांच भाव प्रेम का मुख्य भाव है। पंचम भाव जो होता है ये प्रेम का मुख्य भाव है। तो सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी दूसरे, पांचवें, सातवें, ग्यारहवें भाव का कारेश हो तो प्रेम विवाह अवश्य होगा, वो भी दूसरे, पांचवें, सातवें, ग्यारहवें भाव के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतरदशा में।
अब इसी प्रकार से किसी का तलाक हो गया हो तो वो दूसरे विवाह के लिए अवश्य जानना चाहता है। तो यहाँ पर ध्यान देने की बात है, पहले तो इस नियम को ध्यान दें। दूसरा विवाह नियम क्या है? सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी द्विस्वभावी ग्रह हो, द्विस्वभावी ग्रह यानी कि बुध या गुरु हो, और द्विस्वभाव राशि मिथुन, धनु, मीन हो या कोई अन्य ग्रह हो, कोई भी अन्य ग्रह, लेकिन वो ऐसे ग्रह के नक्षत्र या राशि में हो जो ऊपर द्विस्वभाव बताए गए हैं, जैसे ऐसे ग्रह के नक्षत्र में हो जो द्विस्वभावी हो जैसे बुध या गुरु, या ऐसी राशि में हो जो द्विस्वभावी हो जैसे मिथुन, धनु, मीन, और साथ ही दूसरे नौवें और ग्यारहवें भाव का कारेश हो। देखिए, सप्तम भाव शादी का जो होता है मुख्य भाव होता है पहली शादी का, तो दूसरी शादी का जो भाव होता है मुख्य वो होता है नवम भाव। अब सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी यदि बुध या गुरु हो, सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी यदि बुध या गुरु हो, ये द्विस्वभावी ग्रह हैं, तो बुध गुरु हो या जैसा कि जो राशि बताई है मिथुन, धनु, मीन से संबंधित हो, या कोई अन्य ग्रह हो जो इस राशि से संबंधित हो, या बुध गुरु के नक्षत्र में हो, तो दूसरा विवाह अवश्य होता है, वो भी दूसरे नौवें ग्यारहवें भावों के कारेश ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा में। इसके साथ साथ दूसरे नौवें ग्यारहवें के साथ सातवें भाव को भी ले सकते हैं, यानी कि दो सात नौ ग्यारह भावों के कारेश ग्रहों की दशा अंतर्दशा में दूसरा विवाह हो सकता है यदि उसका प्रॉमिस हो। अब जैसा कि विवाह होता है तो वैवाहिक जीवन में कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो या कलह कलेश हो, तो वो किस प्रकार से हो सकते हैं उसको भी समझिए। देखिए, जैसा कि सप्तम भाव शादी का मुख्य भाव है, दूसरा भाव परिवार का भाव है, ग्यारहवां भाव इच्छा का भाव है, पांचवां भाव प्रेम का है। तो अब यदि इनके व्यय भाव, व्यय भाव कौन से, सप्तम से बारहवां भाव गिने तो छठा भाव आता है, दूसरे से बारहवां भाव गिने तो पहला भाव आता है, ग्यारहवें से बारहवां भाव गिने तो दशम भाव आता है, पांचवें से बारहवां भाव गिने तो चौथा भाव आता है। अब चौथा भाव एक्टिव होगा तो प्रेम कम होगा।
छठा भाव एक्टिव होगा तो वैवाहिक जीवन में दिक्कतें होंगी, परेशानियां होंगी। दूसरे का व्यय भाव होगा, इसी प्रकार से ग्यारहवें का। और यदि साथ में आठवां और बारहवां भाव जुड़े तो फिर दिक्कतें ही दिक्कतें। सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी यदि पहले, छठे, आठवें, बारहवें, दसवें भाव का कारेश हो तो वैवाहिक जीवन दुखमय होता है, कोई सुख नहीं रहता, तलाक तक की नौबत आ जाती है, तलाक तक हो सकता है। तो इस प्रकार से जैसा कि मैंने बताया, पहला, छठा, आठवां, बारहवां, दसवां भाव, ये सब विरोधी भाव हैं। सप्तम भाव का उपनक्षत्र स्वामी यदि इन भावों का मजबूत कारेश हो, ऐसे ग्रह के नक्षत्र में हो जो इन भावों के कारेश हो, ऐसे ग्रह के उपनक्षत्र में हो जो इन भावों के कारेश हो, तो ऐसे जातक का विवाह कई बार बिल्कुल नहीं हो पाता, वो कुंवारा ही रह जाता है। तो इस बात को समझे। यहाँ पर मैंने आपको शादी का नियम, प्रेम विवाह का नियम, दूसरे विवाह का नियम और वैवाहिक जीवन में जो अनबन, ग्रह क्लेश, लड़ाई झगड़े रहते हैं उसके बारे में आपको बताया। तो इस वीडियो को आप बार-बार देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। धन्यवाद।